जीव है जिसकी गर्दन काट देने पर वह कुछ हफ्तों तक जिंदा रहता है।
यह बात दिसंबर की है। बहुत कड़कड़ाती सर्दी पड़ रही थी। रात का समय है और Motu सो रहा है और बहुत जोर से खर्राटे भर रहा है। Motu के खर्राटे की वजह से Patlu को नींद नहीं आ रही, लेकिन कुछ समय बीतने के बाद Patlu की सो जाता है। लेकिन जब रात को बारह बजते हैं तो अचानक Patlu की नींद खुल जाती है। Patlu को कुछ सुनाई देता है। जब है गौर से सुनता है तो उसे गेट बजाने की आवाज आती है। फिर Patlu दरवाजा खोलकर बाहर जाता है तो देखता है बाहर एक आदमी खड़ा है और उसके ऊपर सोने का प्रकाश आ रहा है। उस आदमी को देखकर Patlu डर जाता है। फिर वह आदमी Patlu से कहता है,
तुम्हारा नाम Patlu है, मैं जानता हूँ। आज से ठीक दो दिन बाद तुम्हारे दोस्त Motu की मौत होने वाली है। तुम लोगों ने हमेशा दूसरों की मदद की है, किसी को परेशान नहीं किया और बड़ों का कहना माना है। तुम दोनों बहुत अच्छे आदमी हो, इसलिए मैं तुम्हें यह बताने आया हूँ। दो दिन बाद Motu की मौत हो जाएगी।
यह सुनकर Patlu बहुत जोर से रोने लगता है।
बाबा, Motu के बिना मैं भी मर जाऊंगा। Motu से मैं बहुत प्यार करता हूँ। Motu मेरे बचपन का बहुत अच्छा दोस्त है। आप कोई उपाय बताइए, कोई तो उपाय होगा Motu की जान बचाने का।
फिर वह आदमी बोलता है,
उपाय है, लेकिन वह उपाय बहुत कठिन है। क्या तुम उस उपाय को कर पाओगे क्या?
बाबा, आप मुझे उपाय बताइए, मैं सब कुछ करने के लिए तैयार हूँ मेरे Motu के लिए।
तो वह बाबा बोलता है,
काली पहाड़ी के उस पार एक जंगल है। उस जंगल में तुम्हें एक घर मिलेगा और उस घर में एक तांत्रिक बाबा रहता है। वह तुम्हारी कुछ मदद कर सकता है। उसके पास एक जादुई पत्थर है। अगर वह पत्थर Motu के ऊपर लाकर रख दो तो Motu मरने से बच जाएगा। और मैं तुम्हारी दोस्ती देखकर बहुत खुश हुआ, तो मैं तुम्हें मेरी शक्ति से सीधा उस जंगल में पहुंचा देता हूं, जहां तुम्हें वह तांत्रिक मिलेगा।
फिर वो बाबा पतलू को अपने जादू से उस जंगल में पहुंचा देता है। पतलू जंगल में तांत्रिक को ढूंढता है और उसे तांत्रिक का घर मिल जाता है। फिर पतलू तांत्रिक से मिलकर तांत्रिक को सारी बात बता देता है। फिर तांत्रिक बोलता है,
लेकिन तुम्हें मेरे एक सवाल का जवाब देना पड़ेगा। अगर तुम्हारा जवाब सही निकला तो मैं तुम्हें वह पत्थर दे दूंगा।
फिर पतलू बोलता है,
मैं आपके सवाल का जवाब दूंगा, बस आप मेरे Motu को बचा लीजिए कैसे भी करके। आप अपना सवाल पूछिए।
ऐसा कौन सा जीव है जिसकी गर्दन काट देने पर वह कुछ हफ्तों तक जिंदा रहता है?
फिर पतलू सोच में पड़ जाता है। थोड़ी देर सोचने के बाद पतलू को जवाब आ जाता है। फिर पतलू बोलता है,
आपके सवाल का जवाब कॉकरोच है, क्योंकि कॉकरोच ही ऐसा जीव है जिसका सर काटने पर कुछ हफ्तों तक वही जिंदा रहता है।
पतलू का यह जवाब बिल्कुल सही था। तांत्रिक पतलू से खुश होकर उसे वह पत्थर दे देता है। फिर पतलू Motu के पास जाकर उसके ऊपर वह पत्थर रख देता है। इस तरह पतलू ने Motu की जान बचा ली।